हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार प्रसार का आज आखिरी दिन है। ऐसे में केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने हिमाचल के सुलह में एक जनसभा को संबोधित किया और कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। शाह ने कहा कि कांग्रेस ने चार चार पीढ़ियों तक शासन किया, लेकिन वन रैंक वन पेंशन की मांग पूरी नहीं की गई। उन्होंने आगे कहा कि 9 नवंबर का दिन भारत के इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण दिन है। आज ही के दिन छत्रपति वीर शिवाजी महाराज ने अफजल खान को मारकर भगवा फहराया था। हमारी सेना के जवान और उनके परिजन 40 साल से वन रैंक वन पेंशन की मांग कर रहे थे। कांग्रेस ने चार चार पीढ़ियों तक शासन किया, लेकिन इस मांग को पूरा नहीं किया। आपने जब 2014 में मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाया, 2015 में मोदी जी ने वन रैंक वन पेंशन देने का काम किया।